नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं GK Affairs यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस चैनल पे आपको प्रीवियस ईयर पेपर का डिस्कशन और साथ ही साथ General Awareness की तैयारी करवाई जाती है, तो आप लोग जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए। दोस्तों, आज हम जो पेपर डिस्कस करेंगे वह है DFCCIL का पेपर, जो कि Executive HR का पेपर हुआ था 25 अगस्त 2023 को थर्ड शिफ्ट में। इसमें जनरल साइंस के जितने भी प्रश्न पूछे गए थे सभी को हम एक एक करके डिस्कस कर लेंगे। तो आपका काम बनता है वीडियो को ध्यान से देखना और अपना नोट्स भी साथ में बनाते चलना। pdf चाहिए तो आप हमारे telegram चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और आपके पास किसी एग्जाम का question paper होता है तो gkaffairs25@gmail.com पर भेज सकते हैं, ताकि उसको हम यहाँ पर डिस्कस कर सकें। तो देखिए, ये वीडियो आप लोगों के लिए रामबाण साबित हो सकता है, इसको जरूर देखिएगा। इसमें हम जनरल साइंस के 160 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हमने डिस्कस किया है, जो कि DFCCIL के ही एग्जाम में 2016 से लेकर 21 तक पूछे गए थे। इसको जरूर देख लीजिएगा। इसके अलावा हमने दो, 2016 से 21 तक का रेलवे का क्वेश्चन पूरा डिस्कस किया है, General Awareness को, उसको भी जरूर देख लीजिएगा। 2023 का पेपर हम डिस्कस कर रहे हैं, जो कि आज आखिरी पेपर है ये, क्योंकि हमने नौवां पेपर जो है डिस्कस कर रहे हैं, तो इसको जरूर देख लीजिएगा सभी को। अब देखिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू किया गया था। तो देखिए, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में शुरू किया गया था। अब देखिए क्यों शुरू किया गया था, क्योंकि 1972 में स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था, उसमें इंदिरा गांधी ने पार्टिसिपेट की, की थी। तो उसके बाद भारत में दो महत्वपूर्ण फैसले लिए गए। तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट यानी कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 में लाया गया। उसके बाद 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया, यानी कि टाइगर को कंजर्व करने के लिए प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया। तो 1973 इसका सही उत्तर होगा, तो इसको जरूर ध्यान रख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि दो चुंबकीय क्षेत्र धारा रेखाएं कौन सी है, यानी कि what are the two magnetic fields line. तो मैग्नेटिक फील्ड्स लाइन जो दो हैं तो नेवर इंटरसेक्ट ईच अदर, यानी कि कभी भी एक दूसरे को नहीं काटेंगे। तो करेक्ट उत्तर इसका डी होगा, never intersect each other, two magnetic fields never intersect each other. तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत में चीता को विलुप्त घोषित कर दिया गया था। तो देखिए, जो भारत में चीता विलुप्त हुआ था 1952 में। आप देख पा रहे होंगे बहुत ही पहले ही भारत में चीता जो है विलुप्त हो गया था, लेकिन यहाँ पर फिर से जो है चीता को री इंट्रोड्यूस किया गया है। तो 2022 में 17 सितंबर के दिन 8 चीता जो है नामीबिया से लाया गया, नामीबिया से 8 चीता लाया गया और मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में इसको रखा गया। ध्यान रखिएगा, मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में 8 जो है नामीबिया से चीता, अ, कुल, कुल, यहाँ पर रखा गया है, इसको ध्यान रखिएगा। प्रधानमंत्री मोदी ने इसको जो है इंट्रोड्यूस किया था, तो ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर उन्नीस सौ बावन तो इसका सही उत्तर हो जाएगा। उन्नीस सौ बावन में ही भारत में चीता विलुप्त हो गया था। अब देखिए सौ चीते लाने की बात चल रही है कहाँ से, तो दक्षिण अफ्रीका से, इसको भी जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब बिजली को पानी में प्रवाहित किया जाता है तो किस प्रकार की रासायनिक प्रतिक्रिया होती है। क्या किया जाता है कि केमिकल रिएक्शंस पूछा जा रहा है कि when electricity is passed through water, यानी कि पानी के थ्रू जो है बिजली पास की जाती है तो उसमें क्या होता है। तो दोस्तों वहाँ पर जो है ध्यान रखिएगा कि डीकम्पोजिशंस होता है। तो ध्यान रखिएगा करेक्ट उत्तर इसका जो है यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा, डीकम्पोजिशंस इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा, डीकम्पोजिशंस इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी प्राकृतिक घटना नहीं है, इसमें से प्राकृतिक घटना जो है पूछा जा रहा है। तो देखिए लाइटनिंग एक प्राकृतिक घटना है, साइक्लोन भी प्राकृतिक है, अर्थक्वेक भी है, लेकिन ऑयल स्पिल एट सी यानी कि समुद्र में तेल फैल जाना ये आपको मानवीय घटना देखने को मिलता है। तो करेक्ट उत्तर इसका ये होगा, क्योंकि नहीं पूछा जा रहा है तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रंध्र छिद्र का खुलना और बंद होना किस पर निर्भर करता है, यानी कि the opening and the closing of the stomatal pore depends upon which. क्या होती है, यानी कि रंध्र छिद्र का खुलना और बंद होना किस पर निर्भर करता है, यानी कि रक्षक कोशिकाओं में पानी, that is the water in the guard cell. तो करेक्ट उत्तर इसका बी सही होगा, रक्षक कोशिकाओं में पानी इसका सही उत्तर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि गर्भावस्था के दौरान प्लेसेंटा का क्या कार्य होता है। तो गर्भावस्था के दौरान प्लेसेंटा का कार्य होता है कि भ्रूण को पोषक तत्वों का वितरण करना और साथ ही साथ ऑक्सीजन का भी यहाँ पर सप्लाई करना। तो करेक्ट उत्तर इसका बी होगा। अब देखिए प्लेसेंटा क्या होता है, तो प्लेसेंटा एक टेम्परेरी ऑर्गन जो है माँ के पेट में जो है यहाँ पर बनती है, जो कि यहाँ पर फिटस that is a भ्रूण को कनेक्ट करती है और भ्रूण को जो है पोषक तत्वों का वितरण करती है। तो ध्यान रखिएगा। अब देखिए प्लेसेंटा क्या होती है, एक ऑर्गन्स होती है that develop in the uterus during the pregnancy. This structure provides oxygen and the nutrient to the growing baby. It also remove waste product from the baby's blood. अब देखिए इस तरह से जो है आपको प्लेसेंटा देखने को मिलता है, जो कि एक टेम्परेरी ऑर्गन जो है डेवलप होता है, तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत का बायोस्फीयर रिजर्व है। तो देखिए जो बायोस्फीयर रिजर्व है तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व इसका सही उत्तर होगा, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। जबकि दुधवा टाइगर रिजर्व यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, यूपी में है। कान्हेरी यहाँ पर आपको देख, देखने को केव है। उसके बाद देखिए गिर नेशनल पार्क एक गुजरात में देखने को मिलता है, गुजरात में देखने को मिलता है, जो कि गिर यहाँ पर फॉरेस्ट में स्थित है, जो कि यहाँ पर लाइन के लिए प्रसिद्ध है। तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। तो ये आपको गुजरात में देखने को मिलता है, तो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व इसका सही उत्तर होगा।
अब देखिए क्वेश्चन है कि हैलोजन में सबसे अधिक प्रतिक्रियाशील कौन सा है? तो देखिए हैलोजन होता है helium, neon, argon, sorry fluorine, chlorine, bromine, iodine. ध्यान रखिएगा फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। तो इस तरह से इसको हैलोजन जो है एलिमेंट बोला जाता है। तो इसमें फ्लोरीन जो है यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है प्रतिक्रियाशील होता है। तो यानी कि most reactive among the halogen is fluorine. तो फ्लोरीन इसका सही उत्तर होगा, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। और देखिए जो नोबेल गैस होती है यानी कि helium, neon, argon, krypton, xenon, radon जो होती है वो नोबेल गैस that is उत्कृष्ट गैस उसको बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी का जीवन सहायक क्षेत्र कौन सा है? तो पृथ्वी का जो जीवन सहायक क्षेत्र है वो कौन सा है? तो बायोस्फीयर इसको बोलते हैं, that is a सी होगा, बायोस्फीयर इसको बोलते हैं। तो करेक्ट उत्तर इसका सी जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वस्तुओं को रगड़ने से कितने प्रकार के आवेश उत्पन्न होते हैं, यानी कि charge gained by rubbing object है। तो कितने तरह के चार्ज? तो दो, that is a कौन, पॉजिटिव और नेगेटिव। तो ध्यान रखिएगा दो तरह के चार्ज इसका सही उत्तर होगा, पॉजिटिव और नेगेटिव। यानी कि वस्तुओं को रगड़ने से दो प्रकार के आवेश that is a charge जो है उत्पन्न होते हैं, that is a positive and negative. अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाचन तंत्र में भोजन के साथ मिश्रित होने वाला पहला एंजाइम क्या है? That is a first enzyme that get mixed with a food in the digestive tract. तो क्या है? तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर एमाइलेज जो है इसका सही उत्तर होगा। तो एमाइलेज इसका सही उत्तर होगा, करेक्ट उत्तर इसका डी सही हो जाएगा, इसको जरूर ध्यान रखना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन सा यौन संचारित संक्रमण है? That is a sexually transmitted infections है, जो कि एक जीवाणु के कारण होता है। ध्यान रखिएगा जीवाणु के कारण होता है और इसका इलाज एंटीबायोटिक दवाओं से किया जा सकता है। ये इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जीवाणु के कारण होता है और एंटीबायोटिक दवाओं से भी किया जा सकता है। तो उस बीमारी का नाम क्या है? तो सिफिलिस इसका सही उत्तर होगा, that is a उपदंश। तो सिफिलिस ध्यान रखिएगा, सिफिलिस बीमारी का नाम है, तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा। अब देखिए जो एच आई वी है, ह्यूमन एक्वायर्ड जो इम्यूनो वायरस होता है, तो इसके कारण जो है एड्स रोग होता है, acquired immuno deficiency syndrome that is AIDS रोग होता है एच आई वी वायरस से, ये वायरस है। उसके बाद यहाँ पर आपको ध्यान रख लेना है कि एक गोनोरिया होता है जो कि बैक्टीरिया के कारण होता है और गोनोरिया भी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ है। तो यहाँ पर तो करेक्ट उत्तर होगा सी, सिफिलिस इसका सही उत्तर होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम एन ओ टू, ध्यान रखिएगा एम एन ओ टू है, फोर एच सी एल है, M N C L two बनता है और पानी साथ में बनता है और साथ में क्लोरीन बनता है। तो समीकरण में ऑक्सीकृत पदार्थ that is a oxidised substances इसमें कौन सा है? तो यहाँ पर देखिए ऑक्सीडाइज जो सब्सटेंसेस है वो है H C L, that is X H C L का ऑक्सीडेशन यहाँ पर हो रहा है। तो ध्यान रखिएगा ऑक्सीडाइज्ड सब्सटेंसेस है H C L, that is a जो है हाइड्रोजन क्लोराइड।
अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक लंबी सीधी धारा प्रवाहित परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र क्या है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि magnetic field inside a long straight current carrying solenoid, तो इसमें क्या होता है? तो इसमें सभी बिंदुओं पर समान होता है, that is is the same at all points. तो करेक्ट उत्तर इसका जो है ए सही होगा, is the same at all points इसका सही उत्तर होगा। यानी कि एक लंबी सीधी धारा प्रवाहित परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र का मान सभी बिंदुओं पे समान होता है। तो करेक्ट उत्तर इसका ए सही होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, क्योंकि पंद्रह प्रश्न ही पूछे गए थे, सभी को हमने डिस्कस कर लिया है और ये सीरीज भी समाप्त हो चुकी है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। सो थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।